Welcome to EJF Academy, मैं हूँ Dr. Gita Anjali, Current Affairs Series में आज का टॉपिक है, Phosphorus Problem, Critical Shortage of Phosphorus, देखो जो Phosphorus होता है, वो Plant Growth के लिए बहुत जरूरी है, Agriculture के लिए बहुत जरूरी है, Agriculture field में Fertilizers टाले जाते हैं, जिनको कि हम NPK से refer करते हैं, इसमें क्या होता है, Nitrogen, Phosphorus and Potassium, तो ये जो Phosphorus है, ये Fert से निकाला जाता है, और उसके बाद Fertilizer बना जाता है, लेकिन अभी ये जो Phosphorus है, इसके काफी Shortage देखने को मिल रही है, Worldwide, तो ये Shortage क्यों हो रही है, इस पर हम देखते हैं क्यों Shortage हो रही है, देखो Phosphorus के जो Reserves है, Already जो Present है, Globally, वो काफी जादा Limited है, बहुत कम जगह इसमें देखा जा रहा है, जिसकी वज़े से जो Fertilizer Market है, वो गाफी Disrupt हो रही है, देखो, Fertilizer में, अगर Cadmium से जो Contaminated Phosphorus है, उससे अगर हम Fertilizer बनाते हैं, तो उससे होगा क्या, हमारो जो Agricultural Field है, उसमें हमने वो Cadmium वाला Fertilizer डाल दिया, तो वो जो Cadmium है, वो उस Plant म को अगर हम खाते हैं, उसके जो Grains है, तो उससे वो Human Body में भी आ सकता है, जिससे की वो Human को Damage कर सकता है, so that's why जो Phosphorus की Scarcity है, Phosphorus की जो कमी है, उसकी वज़े से Agriculture Sector काफी Impact हो सकता है, देखो, Naturally जो Phosphorus है, अर्थ के Crust में ये मिलता है, Phosphate के Form में मिलता है, इसमें जो Most Prominent Phosphate है, that is Appetite, Appetite के Form में ये मिलेगा, Phosphate Rocks में, जो Phosphate Rock होता है, इन में Phosphorus का Content काफी ज़्यादा होता है, तो इसका Extraction Easy होता है, इसी में से Phosphorus को निकाल लिया जाता है, और उससे बनता है, Fertilizer, तो NPK देखा जाता है, कि Fertilizer में Nitrogen कितना है, Phosphorus कितना है, और Potassium कितना है, और इसका जो ये P है, that is the Phosphorus, अब जो Phosphorus है, उसके Industrial uses भी होता है, सिर्फ फटिलाजर में ही यूज नहीं होता है, डिटरजेंट में भी Phosphorus का Use होता है, इसका क्या Use है, जो Hard Water होता है, एक होता है Soft Water, और एक होता है Hard Water, जो Hard Water होता है, इसमें Calcium और Magnesium के Carbonates ज़्यादा प्र जो ये Surfactants होते हैं, या फिर जो Soap होते हैं, वो अच्छे से पानी में Mix नहीं होते हैं, तो उसका Use करना काफी Tough होता है, जबकि Soft Water जो होता है, उसमें Calcium Magnesium कम होता है, इस वज़े से, उसमें Surf अच्छे से Mix हो जाता है, और उसका हम Use अच्छे से कर सकते हैं, Soft Water आप समझ सकत हैं, वो हाड वाटर में काम नहीं करते हैं, इसलिए इसमें Phosphate मिला दिया जाता है, तो Phosphate जब इसमें Mix कर देते हैं, तो ये अच्छा सा सर्फक्टेंट बन जाता है, जो Close होता है, उसमें से Stains को Easily Remove कर देता है, तो यहां पर भी Detergents में Phosphorus का Use होता है, हाला कि इसके Negative Environmental Con जानी होता है, इसको जब भी रिवर्स में आ जाता है, रिवर्स के तो लेक में पॉंचता है, वहां पर जाकि ये यूट्रोफिकेशन करता है, और यूट्रोफिकेशन का मतलब कि पूरा जो लेक एकोसिस्टम है, उसका डैमेज हो जाना, प्लांट ग्रोथ के लिए Phosphorus क्य ये पार्ट होता है, ATP Synthesis, ATP का मतलब क्या होता है, एनर्जी प्रोडक्शन, हर एक और्गनिज्म को काम करने के लिए क्या चाहिए, एनर्जी चाहिए, और एनर्जी ATP के फॉर्म में चाहिए, तो इसमें जो ATP में ये जो P है, इस फॉस्फोरस, फ्लार फॉर्मेशन होता है, प पिर डिविजन होगा है, फिर चाहर सेल बनेंगे, इस तरीके से, बहुत सारी सेल्स बनती रहती है, और उसी से प्लांट की ग्रोथ होती है, तो ये जो सेल्डिविजन की प्रॉसेस है, उस प्रॉसेस के लिए भी फॉस्फोरस बहुत जादा इंपोर्ट होता है, और सो इंडिया में बहुत कम मिलता है, ना के बराबर, चाइना में आपको मिलेगा, USA में भी कुछ डिपोजिट्स है, South America में भी कुछ डिपोजिट्स है, Australia में भी आपको इसके डिपोजिट्स मिलेंगे, इंडिया में फॉस्फोरस के अगर हम बात करें, तो इंडिया डैफिशे होता है एक और इसी में से फॉस्फोरस को निकाला जाता है, तो इंडिया कंप्लीटली इंपोर्ट पे ही dependent है, हम इंपोर्ट करते हैं फॉस्फोरस का फर्टिलाइजर बनाने के लिए, इंडिया में अगर कहीं पर फॉस्फोरस का थोड़ा बहुत production होता है, तो वो दो ही स् से वेस्ट आ फ्रीका में सबस्टे संदन लेकिन प्राब्लम यह कि यहां पर फॉस्फोरस है वो कैडमियम से कंटामिनेटेट है, कैडमियम क्या है, एक टॉक्सिक मेटल है जो इसमें प्रेजने है, this is contaminated with कैडमियम, जब भी हम राइस का प्रोडक्शन करते है, पैड़ी मीन्स राइस, तो इसमें अगर हम फॉस्फेट का फटिलाइजर डालते हैं, और उसमें कैडमियम भी अगर प्रेजन्ट है, तो यह कैडमियम रूट्स इसको एब्सॉप कर लेता है, और रूट्स से होते वे, फिर यह स्टैम में पहुंचता है, और स्टैम से होते वे, यह कैडमियम जो राइस के ग्रेन से उसमें आ जात तो चैलेंजिस क्या हैं फॉस्फोरस से रिलेटेड पहला तो यह है कि लिमीटेड रिजरूस हैं आप देखो हर कंट्री में नहीं मिल रहा है और उसमें से भी जहां पर सबसे जादा मिल रहा है लाइक वेस्टन एफरिका में वहां पर कैडमियम कंटैमिनेशन यहां पर कर देता है तो में प्राब्लम यहीं है फॉस्फोरस काफी स्कैर्स है और इंडिया के लिए तो और भी प्राब्लम है क्योंकि हमारे रिजरूस काफी कम है फॉस्फोरस के जब फॉस्फोरस का ओवर यूज किया जाता है जैसे कि फर्टिलाइजर्स में अगर बहुत जादा तो अगर soil की testing करी जाए कि कितना उसमें phosphorus है और कितने amount की जरूरत है तो उतना ही phosphorus उसमें add करने की जरूरत है उतना ही fertilizer डालने की जरूरत है लेकिन soil की testing करते नहीं है farmers और जितना भी fertilizer है उसमें डाल देते हैं जो अगर excess में है तो वो fertilizer फिर rivers में पहुँच जाता है agricultural field से होते rainfall की throw वो rivers में पहुच जाता है rivers से वो pond में पहुच जाता है pond में बहुच के फिर वो utrophication करता है utrophication का क्या मतलब है enrichment of phosphate and nitrate जब भी phosphorus और nitrogen किसी भी water ecosystem में ज्यादा हो जाता है तो उससे utrophication होता है utrophication का मतलब यह है कि जो algae present है यहाँ पे aquatic ecosystem में algae photosynthesis करती है तो किसी ने किसी type क algae मिलती है जैसे कि यहाँ पे जो algae दिख रही है आपको green color की algae दिख रही है algae अलगलग pigments होते है algae में तो इससे उसका color भी अलगलग color की algae आपको मिलती है on the basis of कि उसमें कौन सा pigment है जो algae है अगर phosphorus और nitrogen की presence में उसका overgrowth हो जाता है तो वो पूरे के पूरे pond ecosystem में एक layer बना देता है उससे होगा क्या अगर ये पूरा का पूर overdrive हो गया तो जो sunlight है वो नीचे नी पहुँच पाएगा और दूसरा जब है जो यए algae हैं उनकी भी डैट होती है जब overgrowth है तो उसके वाद उसकी भी हैं bacteria और जब bacteria decompose करते हैं किसी भी dead body को तो वो oxygen का use करते हैं अब जो पानी है उसमें limited oxygen present होता है like 428 910 ppm के आसपास में oxygen present होता है तो अगर decomposition की process में जो bacteria है वो oxygen को इस oxygen को use कर लेते हैं तो oxygen की कमी हो है उससे जो aquatic animals हैं उनकी death होना शुरू हो जाता है अब इनकी death होना शुरू होगा तो यह भी decompose होंगे इनको भी bacteria decompose करेंगा फिर और भी oxygen यहां पर use हो जाएगी तो ऐसे क्या होता है कि पूरा का पूरा इस यूज नहीं करना चाहिए और उसके लिए farmers को अवेर करना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए फार्मर्स को अवेर करना बहुत ज़रूरी है और इसमें स्मार्ट अगरिकल्चर प्रिसीजन व्रिसीजन फार्ट अवेरा करना है तो इसके लिए कर सकते हैं सोलिल टेस्तिंग कर सकते हैं सैंसर्स का यूज कर सकते हैं Artificial Intelligence का यूज़ कर सकते हैं, Data Analytics का यूज़ कर सकते हैं, और Farmers को Aware कर सकते हैं. इसके अलावा Phosphorus Solubilizing Biofertilizer भी यूज़ हो सकता है. देखो अगर हम जो synthetic fertilizer है, जैसे की Urea है, या कोई भी और है, Phosphate fertilizer, उसको हम use ना करें, उसकी जगए Biofertilizer यूज़ कर सकते हैं. Soil में पहले से ही Phosphorus present होती है, लेकिन वो Soil के Particles के साफ में Bind होती है, और जो Plant है उस Phosphorus को वो ले नहीं पाता. तो कुछ ऐसे bacteria होते हैं, कुछ fungus होते हैं, जो इस Bind Phosphorus को Free कर देता है, और फिर उसके बाद ये जो Plant है वो इस Phosphorus को ले सकता है, उनी bacteria को या microbes को हम Biofertilizer कहते हैं, तो उन Biofertilizer या Phosphate Solubilizing जो bacteria है, उन्हें हम introduce कर सकते हैं यहां पे, और वो जो Insolubal Phosphorus है का Solubilization कर सकता है, और फिर उसके बाद प्लांट उसे ले सकते हैं, इससे हमारा जो Synthetic Fertilizer है, उसको कम यूज़ करना पड़ेगा हमें, और माइको राइजा, जिस प्लांट में ये फंगस नहीं प्रेजन है, वहां उसकी growth कम होती है, और अगर इसी प्लांट में हम ऐसे फंगस को में रहता है और phosphorus को भी solubilize करता है, it means कि soil से separate करता है, जो soil में bound phosphorus है, उसको liberate करता है, ताकि ये फ्लांट उसको यूज़ कर सके, तो ऐसे fungus को भी हम यूज़ कर सकते हैं, Synthetic Fertilizer की जगए, इस वीडियो को PDF आप description box में देएके link से डाउनलोड कर सकते हैं, current affairs series को follow करने के आप चैनल को subscribe करें, you can join our affordable courses for your better preparation, website link is given in the description box.